Good evening tenth class Hindi medium students, most welcome in this video. पिछले वीडियो में बेटा मैंने आपको टॉपिक छोड़ा था पृथ्वी की संरचना। पृथ्वी की संरचना यहाँ मेरा टॉपिक चल रहा था और यही मैंने इसको छोड़ा था। पृथ्वी की संरचना में हमने शुरुआत की थी बेटा कि पृथ्वी की संरचना को हम तीन भागों में बांटकर इसकी स्टडी करेंगे। तो लगभग मैं इसके बारे में आपको कुछ समझा चुका था कि पृथ्वी की जो लगभग तीन परतें हैं, पहली परत का नाम भूपर्पटी, दूसरी परत का नाम मेटल, तीसरी परत का नाम क्रॉड। चित्र के माध्यम से देखें आप, ये जो पृथ्वी का भाग है अंदर, इसे कहते हैं क्रॉड। तीसरा भाग, दूसरा भाग है बीच का, इसे कहते हैं मेटल, और ऊपर का भाग है outer part, inner layer, outer layer यानी बाहरी परत। तो इसको तीन परतों में बांटकर बेटा डायग्राम भी इसका इसी तरह बनाना है आपको, ये नहीं, देखो बिल्कुल सिंपल, ये अंदर का क्रॉड, ये मेंटल और ये आपकी बाहरी परत। ठीक है, तो इस परत का नाम भूपर्पटी, इसको कहोगे मेटल और इसे कहेंगे क्रॉड। ठीक है, <clears throat> तो पृथ्वी सूर्य से अलग होने के तुरंत बाद यदि हम देखें तो पृथ्वी उबलते हुए द्रव के गोले की तरह थी। जब पृथ्वी सूर्य के सौर सदस्य सौर मंडल है, सूर्य से अलग हुई, उस समय यह एक गर्म द्रव के गोले की तरह थी। इसके बनने में बहुत लंबा समय लगा। लगभग हम देखें तो प्रारंभ में यानी मंगल ग्रह के आकार का एक पिंड जो पृथ्वी के टकराने से अलग हुआ, उससे चंद्रमा की उत्पत्ति हुई। जब पृथ्वी सूर्य के पिंड से अलग हुई, उसी समय मंगल के पिंड के आकार का एक पिंड जो पृथ्वी से अलग छिटक गया, उसे चंद्रमा कहा, और चंद्रमा पृथ्वी का उपग्रह है। चंद्रमा पृथ्वी का उपग्रह है और वो चंद्रमा पृथ्वी के चारों ओर चक्कर लगाता है, इसलिए उसे पृथ्वी का उपग्रह माना गया है।
पृथ्वी के ठंडे होने पर कुछ चट्टानें बनी, जिनमें कुछ भारी थी, कुछ हल्की थी। भारी चट्टानें गहराई में चली गई तथा हल्की चट्टानें हल्के तत्वों के रूप में जमती चली गई, जिससे पृथ्वी की सतहों का निर्माण हुआ। पृथ्वी की संरचना देखें तो लगभग प्याज के छिलकों के समान है। जैसे एक के ऊपर एक प्याज के छिलके जमे हुए हैं, उस तरह उन छिलकों के समान पृथ्वी की संरचना को माना गया है। पृथ्वी के केंद्र से सतह की जो दूरी है, ये जो केंद्र से लगभग सतह की दूरी है, इस दूरी को लगभग उनतालीस सौ, तीन हजार नौ सौ किलोमीटर माना है। पृथ्वी से, पृथ्वी के केंद्र से और सतह की दूरी है, उसको लगभग तीन हजार नौ सौ किलोमीटर माना है कि लगभग पृथ्वी की जो त्रिज्या है, इसको केंद्र से सतह तक माना गया है तीन हजार नौ सौ किलोमीटर। और वैसे आपसे कहूं तो लगभग छह गुणा दस की घात, छह गुणा दस की घात छह, ये छह पॉइंट चार गुणा दस की घात छह मीटर ये पृथ्वी की त्रिज्या होती है। पृथ्वी को अभी तक 15 किलोमीटर गहराई तक इसमें छिद्र करना संभव हुआ है। 15 किलोमीटर से अधिक गहराई का छिद्र अभी कहीं भी संभव नहीं हुआ है, ऐसा बिल्कुल जानकारी के अनुसार है। और पृथ्वी के अंदर यदि हम प्लेटों की संख्या है तो विवर्तनी प्लेटों की संख्या कितनी है? 29। पृथ्वी की सतह में विवर्तनी प्लेटों की संख्या 29 है। ठीक है, तो सबसे पहले हम बात करते हैं परतों की। तो सबसे पहले लेते हैं हम भूपर्पटी। ठीक है, इसमें जो मेन मेन पॉइंट है उनको आप लिखोगे भी, या मैं पीडीएफ डालूंगा उसका। भूपर्पटी तो यह ऊपरी परत है, पृथ्वी की ऊपरी ठोस परत है, इसे पृथ्वी की त्वचा भी माना गया है। भूपर्पटी को पृथ्वी की त्वचा भी माना गया है। यह सभी स्थानों पर एक जैसी नहीं है, कहीं पर ऊंचाई अधिक, कहीं गहराई ज्यादा, और इसके अंतर के कारण ही पृथ्वी की जो भूपर्पटी एक समान नहीं होने के कारण कहीं ऊंचे पहाड़ हैं, कहीं सपाट हैं, कहीं रेतीले मैदान हैं और कहीं गहरे समुद्र हैं। इनका कारण है कि भूपर्पटी का समान नहीं होना। इस भूपटल को दो भागों में बांटा है। पहला भाग है जलमंडल और दूसरा भाग है स्थलमंडल। यदि हम देखें लगभग जलमंडल का भाग तो लगभग 70% भाग जलमंडल का है और 30% भाग स्थलमंडल का है।
भूपर्पटी को दो भागों में डिवाइड किया, जलमंडल और स्थल मंडल। पृथ्वी का अधिकांश भाग जल में डूबा हुआ है। ऐसे नहीं जलमंडल के नीचे स्थल भी है, लेकिन वो जल से ढका हुआ है। तो जल, थल और वायुमंडल ऐसे वह भाग है जिनमें जीवन पाया जाता है, उसको जैव मंडल कहते हैं। क्या कहते हैं? जैव मंडल। तो एक परिभाषा निकली बेटा यहाँ पर, देखो, पृथ्वी का ऐसा भाग चाहे वो जल, थल व वायु, जल, थल व वायु के वे स्थान जहां पर जीवन पाया जाता है उसे जैव मंडल कहते हैं। जल, थल, वायु मंडल का वह भाग जहां जीवन पाया जाता है। ठीक है, जल, थल, वायुमंडल का वह भाग जहां जीवन पाया जाता है उसे जैव मंडल कहते हैं। वर्तमान में हम देखें तो लगभग सत्तर प्रतिशत जो भाग है स्थल का वो जल से ढका हुआ है। शेष तीस प्रतिशत भाग स्थल है। उस स्थल पर भी कहीं मैदान है, कहीं ऊंचे पहाड़ है, कहीं सपाट मैदान है। पृथ्वी के ठंडे होने से भूपर्पटी विशाल चट्टानों में, खंडों में बदल गई, जिन्हें विवर्तनी प्लेटें कहते हैं। पृथ्वी जैसे जैसे ठंडी होने लगी, ठंडी होने पर भूपर्पटी विशाल चट्टानों में बदल गई और इन जो विशाल चट्टानें हैं, इन विशाल चट्टानों की जो परतें हैं, उन परतों को विवर्तनी प्लेटें कहते हैं। और इन विवर्तनी प्लेटों में क्या गति भी होती है, ये प्लेटें एक दूसरे पर फिसलती है और इनकी फिसलने की जो गति है वो नाखूनों के वृद्धि के समान मानी गई है। जैसे हमारे नाखूनों की देखें वृद्धि कैसे होती है, हमें पता नहीं नाखून बढ़ते हैं, बालों की वृद्धि होती है, तो इनकी गति इतनी धीमी है कि उसका आकलन हम नहीं कर सकते। ऐसे ही विवर्तनी जो प्लेटें हैं वो भी एक दूसरे पर फिसलती हैं। प्रारंभ में जब ये प्लेटें हल्की थी तो इनकी गति कुछ तेज थी। ठीक है, तो ये तो बात है भूपर्पटी की। इस भूपर्पटी में लगभग उनतीस विवर्तनी प्लेटें हैं जो आपस में एक दूसरे पर फिसलती भी हैं। दूसरा भाग देखिए बेटा, मेंटल।
मेंटल, यह पृथ्वी की दूसरी मोटी परत है। मेटल पृथ्वी की दूसरी मोटी परत है। इसमें अधिकांश गर्म पिघली चट्टानें हैं और जिसमें सिलिकेट और मैग्नीशियम बहुत अधिक मात्रा में पाया जाता है। इसके बारे में मैं आपसे कह रहा था, देखिए भूपर्पटी जिसके दो भाग, जल मंडल और स्थल मंडल। ठीक है, स्थल मंडल में भी 29 विवर्तनीय प्लेटें हैं और ये प्लेटें आपस में एक दूसरे पर फिसलती है और इन प्लेटों इन प्लेटों से स्थल मंडल पर कहीं पहाड़ है, कहीं मैदान है, कहीं रेत के टीले हैं। ठीक है, दूसरी मेंटल, यह पृथ्वी की दूसरी मोटी परत है जिसमें अब पहली जो परत है भूपर्पटी, इसमें है सिलिकॉन और मैग्नीशियम, सिलिकॉन एल्युमिनियम, और ये जो परत है दूसरी, दूसरी परत मेटल है, इसमें सिलिकॉन प्लस मैग्नीशियम है, सिलिकॉन बाय मैग्नीशियम, यानी सिलिकेट की चट्टान प्लस मैग्नीशियम प्लस मैग्नीशियम। ठीक है, तो पृथ्वी की दूसरी परत है उसको मेटल कहेंगे, जिसमें सिलिकेट और मैग्नीशियम की तुलना बहुत अधिक मात्रा है। इसमें उबलते हुए द्रव की तरह बुलबुलों उठते हुए रहते हैं और मेटल के मध्य भाग पर ये द्रव होने के कारण, लगभग गर्म होने के कारण ये मैग्नीशियम और सिलिकेट ऊपर नीचे होते रहते हैं। तीसरा हम बात करते हैं, तीसरा भाग है क्रोड।
क्रोड यह पृथ्वी की सबसे आंतरिक परत का नाम है। सबसे तीसरी परत है, उसे कहेंगे क्रॉड। और इस क्रॉड के अंदर देखें हम तो यह सबसे गर्म भाग है और इसका जो तापमान है, तापमान वो सात हजार डिग्री, सात हजार डिग्री सेल्सियस है। ठीक है, तो क्रॉड के अंदर यदि हम देखें सबसे अधिक गर्म है, तापमान सात हज़ार डिग्री सेंटीग्रेड है। और क्रॉड के अंदर पृथ्वी के बनते समय यानी अंदर रह गई एक तरह से ऊष्मा है। इसमें सबसे अधिक जो भाग है वो इसमें पाया जाता है निकल प्लस आयरन यानी लोहा। इसको आप नीचे भी कह सकते हो, N I plus F E. ठीक है, तो पृथ्वी की गहराई के अंदर गर्म हुई ऊष्मा जो क्रोड भाग से ही निकलती है और बाहर क्रोड भाग तरल है और अंदर का क्रोड भाग होता है वो लगभग लोहा और निकल की उपस्थिति के कारण वो बहुत ज़्यादा गर्म भी है। अंदर वाला जो भाग ठोस माना गया है क्योंकि यह लगभग शुद्ध लोहे का बना है। कुछ वैज्ञानिक ऐसा मानते हैं कि पृथ्वी का जो कोड वाला भाग है उसमें सोना और प्लेटिनियम की बहुत अधिक मात्रा भी हो सकती है, लेकिन उसका तापमान अधिक होने के कारण उसकी अभी जांच का आकलन नहीं हो सका। ठीक है, तो यहाँ आपने इसके बारे में पढ़ा। Then next हम चेंज करते क्वेश्चन। पृथ्वी की कुछ शक्तियां हैं, उन शक्तियों को कहते हैं हम विवर्तनी शक्तियां, या उन्हें हम पृथ्वी के ऊर्जा तंत्र के भी नाम से जानते हैं। हम सब पृथ्वी की सतह पर रहते हैं और पृथ्वी की सतह पर रहकर हम पृथ्वी की ऊर्जा का उपयोग करते हैं। तो वो ऊर्जा कई प्रकार हो सकती है, जैसे विवर्तनीय शक्तियां, टेक्टोनिक एनर्जी। क्या होती है विवर्तनीय शक्तियां? देखिए, वे शक्तियां, वे शक्तियां जो पृथ्वी की सतह को निरंतर बदलने का कार्य करती है, चाहे वो शक्ति अंदर से हो चाहे वो शक्ति बाहर से हो। तो हम यहां पर कहेंगे कि वे शक्तियां जो पृथ्वी की सतह को निरंतर, वे शक्तियाँ जो पृथ्वी की सतह को निरंतर बदलने का कार्य करती है, वे शक्तियाँ जो पृथ्वी की सतह को निरंतर बदलने का कार्य करती है विवर्तनी शक्तियाँ कहलाती है। ठीक है, ये शक्तियाँ दो प्रकार की होती है। ये शक्तियाँ दो प्रकार की होती है। नंबर एक, वाह विवर्तनी। नंबर एक, आंतरिक विवर्तनी शक्तियाँ। और नंबर दो, बाह्य विवर्तनी शक्तियाँ। आंतरिक और दूसरी बाह्य, जबकि दोनों शक्तियों का काम क्या है कि वे शक्ति जो पृथ्वी की सतह को निरंतर, वे शक्तियाँ जो पृथ्वी की सतह को निरंतर बदलने का कार्य करती है, उन्हें विवर्तनी शक्ति कहते हैं। अब ये शक्तियाँ देखो, ज्वालामुखी हो सकती है, भूकंप हो सकता है, सुनामी हो सकती है, हिमनद हो सकती है, समुद्री धाराएँ हो सकती है, असमान वेग की हवा हो सकती है। तो विभिन्न प्रकार की जो शक्तियाँ हैं, ये शक्तियाँ आंतरिक रूप से या बाहरी रूप से पृथ्वी की संरचना को बदलने का कार्य करती है। ठीक है, तो यहाँ मैं कुछ आंतरिक जो विवर्तनी शक्ति है उसके बारे में बात करूँ तो देखिए, ये शक्तियाँ पृथ्वी के अंदर रहकर कार्य करती है। मैं चाहे परिभाषा आपको दोनों की बता दूँ, समझिएगा। आंतरिक विवर्तनी शक्तियाँ, वे शक्तियाँ, आंतरिक में बोल रहा हूँ, आंतरिक, वे शक्तियाँ जो पृथ्वी के अंदर रहकर, वे शक्तियाँ जो पृथ्वी के अंदर रहकर पृथ्वी की संरचना को बदलने का कार्य करती है, वे शक्तियाँ जो पृथ्वी के अंदर रहकर पृथ्वी की संरचना को बदलने का कार्य करती है, उन्हें आंतरिक विवर्तनी शक्तियाँ कहते हैं। दूसरा, बाह्य विवर्तनी शक्ति, वे शक्तियाँ जो बाहर से, वे शक्तियाँ जो बाहर से पृथ्वी की संरचना या पृथ्वी के स्वरूप को परिवर्तित करती हैं, उन्हें बाहरी विवर्तनी शक्तियाँ कहते हैं। उन्हें बाहरी विवर्तनी शक्तियाँ कहते हैं। ठीक है, तो यहाँ देखिए इन दोनों के यदि हम बात करें, देखो आंतरिक विवर्तनी शक्ति, इसमें मैं बात करूँगा ज्वालामुखी, ठीक है, दूसरा भूकंप और सुनामी। ज्वालामुखी, भूकंप और सुनामी, ये तीनों आंतरिक शक्तियाँ हैं और ये अंदर से पूरी संरचना को बदलने का काम करती हैं और ये तीनों जो शक्तियाँ हैं वो पृथ्वी के अंदर से स्वरूप को बदलती हैं। ठीक है, दूसरा बाह्य विवर्तनी शक्तियाँ, इसमें यदि मैं बात करूँ आपसे, देखो चक्रवात, चक्रवात, चक्रवात का मतलब वायु का घेरा, वायु का घेरा के वायु एक असमान वेग से घूमती हुई ये घेरा बना लेगी जिसे चक्रवात कहते हैं। ठीक है, चक्रवात, बहते जल की शक्ति, समुद्री धाराएँ, हिमनद और तेज चलती हवा जिसे कहते हैं पवन। तो ये सब इनके उदाहरण हैं जिसके बारे में हम डिटेल अध्ययन करेंगे। तो देखिए बेटा, आज के वीडियो में आपको यहाँ तक ही, कल मैं यहाँ से आगे ज्वालामुखी, भूकंप, सुनामी के बारे में विस्तार से बताऊँगा। तब तक के लिए thank you very much.